सभी किसान साथियों का नमस्कार। साथियों, आज हम आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी प्रमुख भेड़ की नस्लों के बारे में लेकर के आए हैं, क्योंकि आज के समय बकरी पालन व्यवसाय के साथ साथ भेड़ पालन व्यवसाय का क्रेज भी बहुत अधिक हो गया है। और भेड़ की भारत में कम से कम 50 देसी नस्लें हैं और उसके साथ ही साथ में कुछ संकर नस्लें और कुछ विदेशी नस्लों का प्रचलन भी आज के समय व्यवसायिक भेड़ पालन के कार्य में भारत में बहुत अधिक होने लग गया है। और प्रत्येक किसान भाई को सभी नस्लों की या अच्छी नस्लों की जानकारी नहीं है, जिसकी वजह से भेड़ पालन में नस्ल का सिलेक्शन पशुपालक भाई अच्छे से नहीं कर पाते हैं। तो इसीलिए हम आज आपके लिए जो प्रमुख व्यावसायिक नस्लें हैं, इनके बारे में कंप्लीट जानकारी लेकर के आए हैं। यदि आज के समय में सबसे मेन भारत में जिस भेड़ की नस्ल की डिमांड सबसे ज़्यादा है, उसकी यदि बात करते हैं तो एक विदेशी भेड़ की नस्ल है, जिसे दुम्बा भेड़ के नाम से जाना जाता है। दुम्बा भेड़ का प्रचलन आजकल पूरे भारतवर्ष में बहुत अधिक है, क्योंकि इस भेड़ के अंदर ग्रोथ रेट सबसे फास्ट होती है, इसमें बढ़वार जल्दी होती है और इसका वजन है वो बहुत अच्छे से ग्रोथ पे आता है। और भेड़ का वजन लगभग, इसका जो नर का वजन होता है लगभग एक क्विंटल तक आसानी से चला जाता है और मादा का वजन भी 50 से 60 किलोग्राम आसानी से चला जाता है। तो दुम्बा भेड़ पालन का कार्य आप साथी कर सकते हैं। इसके बाद में दूसरे नंबर की भेड़ की यदि अपन बात करते हैं तो अविशान। अविशान केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान संस्थान C S W R I Avikanagar जो टोंक Rajasthan में स्थित है, इस इंस्टीट्यूट ने गेरोल, मालपुरा और पाटनवाड़ी तीन भेड़ का क्रॉस से अविशान नामक नस्ल तैयार की है। यह नस्ल एक साथ में दो, तीन या चार बच्चे देने में भी सक्षम है। तो ज़्यादा बच्चे देने वाली भेड़ की नस्ल है, इसीलिए इसे मांस उत्पादन के लिए पाला जाता है और इसकी डिमांड भी पूरे भारतवर्ष में आज के समय बहुत अधिक है। तीसरी यदि बात करते हैं पाटनवाड़ी भेड़। पाटनवाड़ी भेड़ गुजरात की बहुत ही प्रसिद्ध भेड़ है और इसे मेनली दूध उत्पादन के लिए पाला जाता है। भेड़ की एक पूरे भारत में ऐसी नस्ल है जिसने लगभग एक से लेकर के डेढ़ किलोग्राम तक दूध प्रतिदिन दिया है। तो पाटनवाड़ी भेड़ को खास करके जो भाई दूध उत्पादन के लिए पालना चाहते हैं वो पाल सकते हैं। साथ ही साथ में ये मांस उत्पादन के लिए भी अच्छी नस्ल है। यदि अपन नेक्स्ट नस्ल की बात करते हैं मुजफ्फरनगरी। मुजफ्फरनगरी उत्तर प्रदेश की नस्ल है और उत्तर प्रदेश में मुजफ्फरनगर, सहारनपुर और आगरा का जो क्षेत्र है यहाँ की नस्ल है। बहुत ही शानदार भेड़ की नस्ल है और इसका जो ग्रोथ रेट है वो बहुत शानदार है। और CIRG जो केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान Mathura के अंदर है, वहाँ पे इस भेड़ का वजन, इसके नर का वजन एक क्विंटल 10 से 15 किलो तक भी गया है। तो भेड़ की हैवी वेट की ये नस्ल है, इसे मांस उत्पादन की दृष्टि से बहुत अच्छे से पाला जा सकता है और इसकी आज के समय में पूरे भारत में इसकी मांग है। इसे लमदुमा के नाम से भी जानते हैं क्योंकि इसका जो पूंछ होता है वो बिल्कुल जमीन के टच होता है, लंबा पूंछ होता है, तो इसकी आज के समय में डिमांड काफी अधिक है। इसके बाद यदि अपन नेक्स्ट भेड़ की बात करते हैं कजली। कजली भेड़ पंजाब और हरियाणा और पंजाब हरियाणा का जो टच का Rajasthan का जो क्षेत्र है गंगानगर और हनुमानगढ़, इस क्षेत्र की भेड़ है। इस भेड़ की खासियत ये है कि आप जैसे देख पा रहे हैं इसके आँखों के चारों साइडों में राउंड सर्कल होता है, जिसकी वजह से इसका नाम कजली रखा गया। और ये भी काफी अच्छी शानदार भेड़ की नस्ल है। इसमें भी ग्रोथ रेट काफी फास्ट है। मेल का वजन 70 से 80 किलोग्राम तक आसानी से चला जाता है। इसे मांस और दूध उत्पादन के लिए पाला जाता है। इसके बाद यदि नेक्स्ट बात करते हैं मालपुरा। मालपुरा Rajasthan की भेड़ की नस्ल है जो टोंक और जयपुर जिले के आसपास में पाई जाती है। इससे जो ऊन मिलती है, प्राप्त होती है, वो मोटी ऊन प्राप्त होती है और इससे मांस जो मिलता है वो भी उच्च क्वालिटी का मांस होता है, तो इसे ऊन और मांस उत्पादन की दृष्टि से भी पाला जाता है। नेक्स्ट भेड़ की नस्ल है चोकला। चोकला Rajasthan का चूरू, झुंझुनू और सीकर जो क्षेत्र है, शेखावाटी क्षेत्र है, इस क्षेत्र में पाई जाने वाली भेड़ की नस्ल है। और Rajasthan में सबसे बारीक ऊन पैदा करने वाली जो भेड़ है वो चोकला मानी गई है। इसे Rajasthan की मेरिनो के नाम से भी जाना जाता है, बारीक किस्म की ऊन पैदा होने के कारण, और इस भेड़ को ऊन और मांस उत्पादन की दृष्टि से पाला जाता है। फिर नेक्स्ट भेड़ है मगरा। मगरा को बीकानेरी चोकला के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि बीकानेर क्षेत्र में इस भेड़ से बारीक किस्म की ऊन प्राप्त होती है, इस वजह से बीकानेरी चोकला कहते हैं। और इस भेड़ को भी मांस और ऊन उत्पादन की दृष्टि से पाला जाता है। इसके बाद मारवाड़ी। मारवाड़ी भेड़ जो Rajasthan का मारवाड़ क्षेत्र है, बाड़मेर, जैसलमेर, जोधपुर, उस क्षेत्र में पाई जाती है। और इसके चेहरे का कलर जैसा कि आप देख पा रहे हैं काले रंग का होता है और बाकी शरीर इसका सफेद होता है, तो इसे भी ऊन और मांस उत्पादन के लिए पाला जाता है। नेक्स्ट दस नंबर की जो भेड़ है वो है सोनाड़ी। सोनाड़ी भेड़ Rajasthan का मेवाड़ जो क्षेत्र है, उदयपुर, चित्तौड़गढ़, बांसवाड़ा का जो क्षेत्र है, इस क्षेत्र में पाई पाई जाती है। लंबे कान इसके होते हैं, इसे लांपड़ी के नाम से भी जाना जाता है। इस भेड़ को भी मांस और दूध उत्पादन के लिए पाला जाता है। इसके बाद आती है नाली। नाली भेड़ Rajasthan का जो हनुमानगढ़ गंगानगर का जो एरिया है या हरियाणा में हिसार जो क्षेत्र है उसके आसपास जो पाई जाने वाली भेड़ है वो नाली नस्ल की भेड़ कहलाती है। इसके चेहरे का कलर मध्यम ब्राउन कलर का होता है और मेल का बॉडी वेट है वो सामान्यतः 50 से 60 किलोग्राम तक चला जाता है, तो इसे भी मांस उत्पादन और दूध उत्पादन की दृष्टि से आसानी से पाला जा सकता है। इसके बाद यदि अपन बात करते हैं मद्रास रेड। मद्रास रेड जैसा कि आप फोटो में सामने देख पा रहे हैं कि रेड कलर की होती है, लाल कलर की ये भेड़ होती है और तमिलनाडु क्षेत्र के अंदर पाई जाती है और इस भेड़ से ज़्यादा ऊन उत्पादन नहीं होता और मांस उत्पादन की दृष्टि से ये काफ़ी अच्छी है, इसीलिए इसे मांस उत्पादन की दृष्टि से पाला जाता है। नेक्स्ट जो भेड़ है पूरे भारत की सबसे बड़ी और सबसे लंबी लंबाई और हाइट के अंदर जो भेड़ मानी गई है नेलोर। नेलोर भेड़ आंध्र प्रदेश की भेड़ है और मीट उत्पादन की दृष्टि से अच्छा माना गया है, तो मांस उत्पादन की दृष्टि से इसे पाला जाता है। नेक्स्ट जो भेड़ है गेरोल। गेरोल भारत की सबसे छोटी भेड़ की नस्ल है, स्मॉलेस्ट ब्रीड ऑफ sheep है और ये वेस्ट बंगाल के अंदर पाई जाती है। वेस्ट बंगाल इसका ब्रीडिंग ट्रैक्ट है और इस भेड़ के अंदर एक साथ में तीन से चार बच्चे देने की क्षमता है। छोटे कद की होती है पर फिर भी ये भेड़ तीन से चार बच्चे देती है। ये थी प्रमुख प्रमुख भेड़ें। इनके अलावा भी कई सारी ऐसी भेड़ें हैं जैसे गैरोल है, गद्दी है, बहुत सारी ऐसी भेड़ें हैं जो Rajasthan के अलावा भी जो क्षेत्र हैं उन क्षेत्रों में पाई जाती है, पूरे भारतवर्ष में पाई जाती है। पर उन भेड़ों का प्रचलन इतना ज़्यादा अधिक नहीं है क्योंकि उन्हें कॉमर्शियल सिस्टम के अंदर इतना ज़्यादा महत्व नहीं दिया जा रहा है। आज के समय में जो मांस उत्पादन के लिए जिन भेड़ों की डिमांड सबसे ज़्यादा थी उस पे हम ये वीडियो लेकर के आप सबके लिए लेकर के आए थे। आपका प्यार बहुत ज़्यादा हमें अच्छे तरीके से मिल पा रहा है, ऐसा ही प्यार आप आगे देते रहें। इसी तरह से हम भेड़ पालन, बकरी पालन, गाय भैंस पालन से संबंधित आपके लिए नस्लों से संबंधित अनेकों आगे वीडियो लेते आते रहेंगे। आप सभी साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद।